अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अल्लाह के रहम फ़ज़ल से मैं भी बिल्कुल अच्छी हूँ, ठीक हूँ। और आज जो मेरा वीडियो है वो 25 तारीख से मैंने शुरू किया है, यानी कि 25 जनवरी 2023 का मेरा ये वीडियो है और सुबह का टाइम है। आपने देखा लंच बॉक्स से मैंने शुरू किया है और मैंने अपनी बेटी अनाया के लिए लंच तैयार किया है, उसके स्कूल जाने का टाइम हो रहा है। तो मेरी दोनों बेटियाँ अंदर रूम में हैं, अब हम आपको उनके पास लेकर चलते हैं। और किचन से काम जल्दी से फारिग कर लिया था, लंच तैयार कर लिया है। अनाया की यूनिफॉर्म लूँगी मैं और अनाया को तैयार करने की पूरी कोशिश करूँगी और इंशाल्लाह तैयार भी कर दूँगी। कोशिश इस, इसलिए बोला मैंने क्योंकि मेरी छोटी बेटी जो ज़हरा है वो अभी बहुत छोटी है तो वो थोड़ा सा मुझे तंग करती हैं सुबह सुबह के टाइम, लेकिन कोई बात नहीं, उनको भी मैनेज करेंगे और अनाया को भी रेडी करेंगे। तो थोड़ा सा इनको पैम्पर करने के लिए बच्चों को फिर मैं रूम से झूला बाहर ले आई थी, थोड़ा सा अनाया इंजॉय कर रही थी और थोड़ा सा वो ज़हरा को भी खिला रही थी, थोड़ा सा नहीं बहुत खिला रही थी और माशाल्लाह बहुत ध्यान रखती है उसका। तो ये छोटी सी क्लिप मैंने बना ली और अब ज़हरा यहाँ खेल रही थी। उसके बाद उनको तैयार वगैरह करने के बाद अनाया स्कूल चली गई थी। बात का मैंने नहीं रिकॉर्ड किया, बहुत ज़्यादा हौच पौच हो रही थी, उसको तैयार करना था, लेट नहीं होना था। उसके बाद मैंने अपने लिए नाश्ते में ये देखिए ठंड में गर्मा गर्म ब्रेड पकौड़ा बनाया था, टेस्टी सा यम्मी सा। और ये सब खाने के बाद आपको अब मैं सीधे दिखाती हूँ अपनी ज़हरा को कि देखिए वो मेरी किस तरीके से मदद कर रही हैं। और वाइपर बैठी तखत पे लगा रही थी और थोड़ा सा बिज़ी थी तो मैंने कहा ठीक है इसी में व्यस्त हूँ तो तब तक मैं अपना कुछ काम निपटा लूँ, क्योंकि आजकल थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है मेरे साथ। ज़हरा भी बहुत ज़्यादा छोटी हैं तो उनको संभालना और माशाअल्लाह माशाअल्लाह ज़हरा ने अभी चलना न्यू न्यू स्टार्ट किया है तो उनको और भी ज़्यादा देखने की ज़रूरत है, डर लगता है कहीं वो गिर ना जाए, उन्हें चोट ना लग जाए।
ज़हरा इधर इधर ज़हरा मंजा नहीं। आओ ज़हरा। ज़हरा इधर ज़हरा इधर। ज़हरा।
और बस इसी तरीके से छत का थोड़ा सा वीडियो था। उसके बाद अब हम आपको एक छोटी सी क्लिप दिखाना चाहेंगे। हमारे पड़ोस में जो बच्चे हैं वो ज़हरा से खेलने आते हैं, तो देखिए वो मैंने इस तरीके से गद्दा डाला है, डाल देती हूँ मैं ज़मीन पे कि ज़मीन ठंडी है तो बच्चे इस पे खेलते रहते हैं। तो वो बच्चा जो लेटा है उसको देख के ज़हरा भी उसकी कॉपी कर रही थी, जैसे वो लेटा था ज़हरा भी उसके पास लेटी हुई थी और मुझे देख के कि मम्मा फ़ोन लेकर आई है तो मम्मा मम्मा करने लगी थी। तो मैं बोल रही थी कि आजकल थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, डिफ़िकल्ट इस वजह से है क्योंकि जो मेरे हस्बैंड हैं इनके पापा वो अभी यहाँ पर नहीं मौजूद हैं मेरे साथ खीरी में और वो अपने ऑफिस के सिलसिले में बाहर गए हैं और वो बाहर ही जॉब करते हैं, लेकिन अभी कुछ कुछ टाइम से वो वर्क फ्रॉम होम थे तो वो घर से ही अपना मैनेज कर रहे थे। और आज मैं आपको दिखाती हूँ अगले दिन मॉर्निंग का।
यानी कि 26 जनवरी है आप सबको। तो वही आज अनाया को स्कूल भेजना था 26 तारीख का वीडियो और 25 को मैंने कंटिन्यू नहीं किया था। तो मैं अनाया को स्कूल छोड़ने आई थी, यहाँ अनाया को स्कूल छोड़ दिया था मैंने। और उसके बाद ये उसकी कुछ एक फ्रेंड है, उसके क्लासमेट, उसके साथ मैंने उसका एक छोटा सा वीडियो बनाने की कोशिश की थी, लेकिन वीडियो तो लंबा नहीं हुआ, फ़ोटो।
सिदरतुल मुंतहा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा। तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ।
तो यहाँ छब्बीस जनवरी का दिन ही है और फिर हम दोपहर में निकल गए थे लखीमपुर जीआईसी ग्राउंड में, जहाँ कुछ ये सम्मेलन और सेलिब्रेशन के तौर पर ये सब कुछ था। तो मैंने अपनी आवाज़ अभी इसलिए बंद की थी क्योंकि वो बच्चा जो अभी मेरी ज़हरा को नात सुना रहा था, वो भी ज़हरा को खेला, खेलने के लिए, उससे खिलाने के लिए आता है थोड़ी देर के लिए। तो ज़हरा को फिर हमने कुछ इस तरीके से उसने सुलाया था बाहर झूला डाल के। और फिर हम चले आए थे यहाँ लखीमपुर जीआईसी ग्राउंड में, जो बहुत बड़ा लखीमपुर का ग्राउंड है, आप लोग जानते होंगे जो यहाँ के होंगे। और यहाँ पूरे यूपी से, यानी कि पूरे यूपी का यहाँ आपको कुछ दिन का कैंप लगा था। तो ये लास्ट था छब्बीस तारीख को, यानी कि जिस दिन हम यहाँ आए हैं छब्बीस जनवरी को, उस दिन यहाँ लास्ट था। तो यहाँ बीज रोपण और सिंचाई और खाद, पता नहीं क्या क्या पूरा तो मैं भी नहीं घूम पाई क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बड़ी जगह में था, बहुत अलग अलग कैंप लगे थे और उनके साथ बाकायदा उनसे संबंधित लोग बैठे थे। अगर आपको उनसे, उनके लिए कोई अपनी न जानकारी चाहिए होती या फिर अगर कुछ भी सम, उस संबंध में आपको जानना था तो यहाँ सब कुछ था। तो आप देख सकते हो कितनी बड़ी जगह है यहाँ और सारा कुछ यहाँ यही लगा हुआ था। तो छब्बीस तारीख को हम फिर आए तो मैंने थोड़ा सा वीडियो बना लिया था और पूरा कैच करने की कोशिश कर रही थी। और खेत से संबंधित यहाँ बहुत सारी जानकारी वाली चीज़ें थी, ये है आप देख सकते हो। तो यहाँ पर एक आइडिया ऐसे किस तरीके से पानी की सप्लाई और खाद वगैरह का जो कुछ होता है, मुझे इस बारे में इतनी तो जानकारी नहीं है, लेकिन हाँ शायद मेरे ख़याल से ये खाद वाला ही था कि कैसे सिंचाई और सब्जियाँ उगाई जाती हैं, उसी का यहाँ एक दिया हुआ था। तो बस आजकल बच्चों के साथ ऐसे ही दिन कट रहा है और अभी मेरे हस्बैंड आए नहीं हैं, अभी उनको ऑफ़ नहीं मिला है, तो बस दिन पता नहीं चलता बच्चों में और स्कूल और घर सारा कुछ ऐसे ही हो जाता है। तो हम थोड़ा सा बाहर निकले थे, बस यहीं आए थे। उसके बाद अब हम यहाँ से घर अपने सीधे चले जाएंगे। और ये लखीमपुर में जीआईसी कॉलेज है।
और यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ मैंने थोड़ा पास जाके वीडियो बनाया था ताकि थोड़ा सा समझ में आए। तो यहाँ सब्जी गन्ना बुआई और गन्ना गन्ना बुआई की कैसे क्या खाद पड़ती है, कैसे क्या उसकी विधि होती है। गन्ना विभाग लखीमपुर खीरी, ये मैंने थोड़ा सा पास जाके इसको, यहाँ पे भीड़ नहीं थी तो मैंने थोड़ा पास जाके इसको वीडियो शूट किया था। बाकी जगह भीड़ भी थी तो थोड़ा दूर दूर से ही रिकॉर्ड किया था। आप देख सकते हो गोभी और सब कुछ यहाँ पूरे तरीके से दिखाया गया है, आपको बताया गया था और बहुत अच्छा था यहाँ। अगर देर तक रुकते तो और भी समझ में आता और प्रोग्राम भी होने वाले थे और मेरे ख़याल से कोई आ भी रहा था, पीछे से बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ आ रही थी, लेकिन हम रुकेंगे नहीं, हम चले जाएंगे। और अच्छा छब्बीस तारीख को तो अच्छा मौसम था, धूप निकल आई थी। वैसे उससे पहले छब्बीस से पहले एक दिन बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी तो ठंड काफ़ी हो गई थी। और अभी ठंड जाने वाली है तो थोड़ा सा अप डाउन कर रही है, कभी ज़्यादा कभी कम, हवा भी चल रही है। और बस ऐसे ही मेरा वीडियो एक छोटा सा मैंने कई दिनों के बाद आपसे शेयर करने के लिए रिकॉर्ड किया था और थोड़ा बाहर भी निकली थी। इंशाअल्लाह आपको अगले व्लॉग में मिलते हैं। और यहाँ थोड़ा सा ज़हरा को बाहर नीचे उतारेंगे, लेकिन वो चलेंगी नहीं क्योंकि नई जगह पे उनको थोड़ा सा डर लग रहा था। तो बस चलिए मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा, अपना खूब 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 सारा ख्याल रखिएगा। Take care, good bye.